तो समाज का डर पपु यदप के भीतर नहीं होगा तो हम तो रावन हो जाएगे हम तो निरंकुस हो जाएगे हर नेताओं के भीतर रमेश की हत्यारा भचेगा नहीं आप भरोसा रखे पूरी ताकत के साथ अकास पताल में भी होगा तो स्पीडी ट्राईल करके फंसी की सजा ह होगी आज जितनी बड़ी भी या हमने रास्ते से देखा है रादमी के आंक में आंसु यहां जोड़े हुए और जब हम उसके घर आए उनके बच्चे उनकी बेटी को उनकी पत्ति पर्मुक साहब की घटना हत्या हो गई लेकिन अभी तक हम उस पर थोस मुकबल कोई बोलने क कि हिम्मत नहीं कर रहा है से नहीं सब्सक्राइब कारण क्या है अब यह रमेश जी ने क्या भी कर रहा था मुझको एक बात सिर्फ नितीश कुमार्जी से कहना है दुनिया का सारा काम वो छोड़ दे जितना मोटर सैकील वो सराब के लिए खरीद रहा है या जितना वो हेलिकेप्टर सराब के लिए लगा रहा है जितना पैसा वो सराब के लिए लगा रहा है कि सारा हेलिकेप्टर मोटर सैकील पैसा अपराधी और माफ्याओं को मिटाने प्लाएं कि यदि समाज को जिंदा देखना चाहते हैं बचना चाहते हैं जो इस्थिति है ग्रिजुद की स्थिति कब समाज में किसके खिलाप जंग छीड़ जाए और मुझको लगता है कि क्रिमिनल और पुलीश में अब बल्थरपूर की घटना हिलसा की घटना पलवलपूर की घटना जगदिसपूर बाबू बीर कुमर सिंग के पोते की घटना पुलीश के द्वारा मारते मारते मार देना नियाय के लिए जब उस पड़िबार को नियाय ना मिले पर्मुक साब की घटना हत्या हो गई लेकिन अभी तक हम उस पर थोस मुकबल कोई बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा है सैनी साब क्या है अब यह रमेज जी ने क्या भी कर रहा था एक सब्ता में तीन बार हम आवे बिपी नगरबाल और उसके बेब बेटा रोहित पर कोई चर्चा नहीं हो वहां के थाना प्रवारी पर कोई चर्चा नहीं हो और डर भी ना हो कानून का ना नेता के भीतर डर पबली का ना अपराधियों के भीतर ना समाज का तो समाज का डर पपुयादव के भीतर नहीं होगा तो हम तो रावन हो जाएं हम तो निरंकुस हो हैं हर नेताओं के भीतर पी-म और सी-म के भीतर जनता का डर होना चाहिए तब हम आम आदमी की नियाएं की बात कर पाएंगे आम आदमी की सुरक्षा की बात कर पाएंगे हम राम राज की कलपना करना चाहते हैं राम नभी है राम आज रमजान है हम राम राज की कलपना कैसे क बिना आम लोगों की सुरक्षा के मैं आपको विश्वास दिलाता हूं रमेज जितने लोगप्रिय थे और सब के लिए जीते थे सब की मदद करना कोई मतलब जाती धर मजब का नहीं था आज जितनी बड़ी भीर या हमने रास्ते से देखा है रादमी के आंक में आशू यहां जोड़े हुए और जब हम उसके घर आए उनके बच्चे उनकी बेटी को उनकी पत्नी को देखा तो मुझको लगा इतनी लोकपडिया और घर में कुछ नहीं क्या उन्होंने अपने पड़िवार के लिए और खुद के लिए कुछ नहीं किया फिर इस घट्ना के पीछे कारन किया तो मुझे लगता है कि इस घटना के पीछे सिवा है पॉलिटिकल मॉडर राजनेतिक भर्च्वस और रमेश की लोकप्रियता और उसके काम करने के तरीके ने रमेश को किसी ने मरवाने का काम की मारा है सूटर सीसी टीवी केमरा है लोकेशन है उस पर यहां के परवारी यहां के सभी लोग काम कर रहे हैं कुछ लोग भाग गए कुछ लोग निपाल भाग गए कुछ लोग कहीं भाग गए हैं लगातार प्रसासन उस पर काम कर रही है समाज कापी क्रोधित है आक्रोशित है हमें आवाज देनी होगी 72 घंटे के बाद भी हम रमेश के हत्यारे के पर सुराग पर नहीं पहुँच पाए तो समाज को लगने की हिम्मद जुटानी होगी समाज एक डेट फिक्स करे पांस तारिक के बाद पांस तारिक तक परशासन ने सूटर को नहीं गिरफ़तार कर पाए आप मरवाने वाले को गिरफ़तारी में देर हो सकती है सूटर क्यो अपरादियों का कॉल डिटेल हम निकाले मॉबाल का लोकेशन देके हैं वो कहा है और कौन-कौन इस इलाके में सबसे बड़े सूटर है सीसी टीवी क्या कहता है फोटेज और उस अपरादियों का डिटेल कॉल डिटेल किससे बात वी उस दिन और एक दिन पहले तब पता चलेगा कि सूटर और साजिस करता के बीच कब-कब और कब क्यों बाचित तो फिर हम उसको नियाए दिला पाएंगे रमेश की हत्यारा भचेगा नहीं आप भरोसा रखे पूरी ताकत के साथ अकास पताल में भी होगा तो स्पीडी ट्रायल करके फंसी की सजा होगी